हेलो एवरीवन, आज की सीरीज में हम सॉल्व करेंगे उत्तराखंड B.Ed Entrance Exam 2022 के रिगार्डिंग लैंग्वेज टेस्ट। देखिए लैंग्वेज टेस्ट में हम करेंगे हिंदी से जुड़े हुए 20 क्वेश्चंस को। तो इस प्रैक्टिस सेट में मैं आप सभी के साथ 20 क्वेश्चन शेयर करूंगी, इसके अलावा वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज को। तो देखिए आज की सीरीज का पहला क्वेश्चन है, छात्र ने परिश्रम नहीं किया इसलिए वह अनुत्तीर्ण हो गया, यह वाक्य है। तो देखिए इसमें आपको दो वाक्य दिख रहे होंगे। पहला है छात्र ने परिश्रम नहीं किया, ठीक है। दूसरा है वह अनुत्तीर्ण हो गया, इसलिए वह अनुत्तीर्ण हो गया कह रहा है, ठीक है ना। इसलिए क्या कर रहा है, इन दोनों वाक्यों को जोड़ रहा है। तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं, ये किस टाइप का वाक्य है, सरल वाक्य, जटिल वाक्य, संयुक्त वाक्य, निरर्थक वाक्य। तो ये होगा संयुक्त वाक्य, ठीक है। दोनों को क्या कर रहा है, जोड़ रहा है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। दूसरा क्वेश्चन है, अंडमान निकोबार में शासन और शिक्षा की भाषा है। देखिए शासन और शिक्षा की भाषा पूछ रहा है, अंडमान निकोबार में कौन सी है, बंगाली, निकोबारी, हिंदी, अंडमानी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी हिंदी। अगला क्वेश्चन है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। देखिए शुद्ध शब्द आपको बताना है कि उज्जवल को किस तरीके से लिखा जाएगा। तो उज्जवल को लिखा जाता है इस तरीके से, ठीक है। ऑप्शन सी इसके लिए राइट आंसर होगा, उ आधा जौ फिर आधा जौ व ल, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसके लिए राइट आंसर होगा। देखिए वर्तनी से जुड़ा हुआ एक नंबर का क्वेश्चन इसमें आपसे जरूर पूछा जाता है, तो आपको वर्तनी यानी कि शुद्ध शब्दों को लिखना आना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, अर्ध सरकारी पत्र के प्रारूप में प्रेषक यानी कि भेजने वाले का नाम एवं पदनाम होता है बाईं ओर अंत में, दाईं ओर अंत में, बाईं ओर के शीर्ष पर, दाईं ओर के शीर्ष पर। तो देखिए जब आप एक लेटर लिखते हैं, अर्ध सरकारी पत्र लिखते हैं, तो उसमें भेजने वाले का नाम, उसका पदनाम जो है किस साइड होता है, बाईं ओर होता है, ठीक है। बाईं ओर मतलब इस साइड होता है। तो अब आप यहाँ से क्या करते हैं, लेटर लिखना स्टार्ट करते हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखें क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल किस जनसंचार माध्यम के अंतर्गत आता है। तो ईमेल आपको बताना है श्रव्य माध्यम के, मुद्रण माध्यम के, परंपरागत माध्यम के, आधुनिक दृश्य माध्यम के। तो ये आता है आधुनिक दृश्य माध्यम के अंतर्गत, ठीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, संबंधवाचक संज्ञा विशेषण का उदाहरण है। देखिए संबंधवाचक पूछ रहा है जिससे क्या हो, एक संबंध व्यक्त हो, ठीक है। मौसेरा भाई, तीन शेर, मीठा फल, कड़वी बात। तो देखिए इसमें संबंध जो है मौसेरा भाई, ठीक है ना, इसका एक रिलेशन पता चल रहा है क्या है, मौसेरा भाई है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, जो शब्द लिंग, वचन तथा काल के अनुसार नहीं बदलते उन्हें कहते हैं विकारी शब्द, अविकारी शब्द, रूढ़ शब्द, योग रूढ़ शब्द। तो देखिए लिंग, वचन, काल के अनुसार जो शब्द नहीं बदलते हैं उनको अविकारी शब्द बोला जाता है क्योंकि उनमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, कुश धन आसन में संधि है। देखिए कुश धन आसन में पूछा है तो आप कुश लिखेंगे तो अ धन आ बनेगा, ठीक है। ये क्या बन जाएगा, आ, तो ये आता है दीर्घ संधि के अंतर्गत, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसके लिए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नीलिमा शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। देखिए प्रत्यय क्या होता है, शब्द के अंत में प्रयुक्त होते हैं, ठीक है, शब्द के अंत में। तो आपसे पूछा जा रहा है कि नीलिमा में प्रयुक्त प्रत्यय क्या है, ईमा, लीमा, नी, मा। तो देखिए नीलिमा है ना, तो नीलिमा में जो होगा आपका ईमा होगा, नीलिमा, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसके लिए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पूर्ववर्ती का विपरीतार्थक शब्द है। देखिए अपोजिट यानी कि आपसे पूछा जा रहा है विलोम शब्द कौन सा होगा, पश्चिमावर्ती, दक्षिणावर्ती, परवर्ती, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी परवर्ती। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य। देखिए अशुद्ध वाक्य आपको बताना है। वहां बहुत से पशु और पक्षी उड़ते और चरते हुए दिखाई दिए, देश भर में यह बात फैल गई, बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं, न जाने कितने जीव पैदा होते हैं। तो देखिए आपको अशुद्ध वाक्य बताना है, तो पहला ही वाक्य इसमें अशुद्ध है, वहाँ बहुत से पशु और पक्षी उड़ते और चरते हुए दिखाई देते हैं कह रहा है। देखिए पशु उड़ते हुए नहीं दिखाई देंगे, सेंटेंस क्या है ये, इसलिए गलत है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्रिया के सही भेद हैं। देखिए सही भेद पूछ रहा है, क्रिया के जो भेद हैं वो है सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया, विकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया, विकर्मक और अकर्मक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्रिया के जो इसमें भेद हैं वो है सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया, ठीक है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बघेली किस उपभाषा की बोली है। देखिए बघेली पूछ रहा है किस उपभाषा की बोली है, पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, बिहारी। तो ये है पूर्वी हिंदी की उपभाषा, ठीक है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, घोड़ा का पर्यायवाची शब्द है। देखिए घोड़ा के लिए और किस शब्द का प्रयोग किया जाता है, तमाल, हई, जम्बुक, वायस। तो घोड़े के लिए किया जाता है हई का प्रयोग, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पासपोर्ट को हिंदी में क्या कहते हैं। देखिए पासपोर्ट को क्या कहा जाता है हिंदी में, हवाई पत्र, निर्यात पत्र, पार पत्र, प्रेषण पत्र। तो पासपोर्ट को बोला जाता है पार पत्र, ठीक है। ऑप्शन सी इसके लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने निम्न में से किस पत्रिका का संपादन किया। देखिए यहाँ पर अलग अलग पत्रिकाएं दी गई हैं, आपसे कह रहे हैं कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने कौन सी पत्रिका का संपादन किया, मतवाला, सरस्वती, कल्पना, प्रतीक। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए मतवाला। अगला क्वेश्चन है, किसी भी विचाराधीन पत्र अथवा प्रकरण को निपटाने के लिए उस पर राय, मंतव्य अथवा आदेश निर्देश दिया जाता है, उसे क्या कहा जाता है? निविदा, टिप्पण, विज्ञप्ति, प्रतिवेदन। तो देखिए इसे बोला जाता है टिप्पण, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में दंत्योष्ठ ध्वनि है। दंत्योष्ठ का मतलब होता है दांत और ओष्ठ से मिलके, ठीक है, होंठों से मिलके कौन से वर्ण बोले जाते हैं?
य और र, ल और व, त फ, व फ। तो देखिए दांत और ओष्ठ से मिलके बोला जाता है व, सिर्फ एक ही वर्ण है जिसको दांत और ओष्ठ से मिलकर बोला जाता है, ठीक है। तो व देखिए फ के साथ है और फ जो है किससे बोला जाता है? ओष्ठ से, ठीक है। दांत और ओष्ठ से पूछ रहा है तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन डी वाला होगा। अगला क्वेश्चन है, मनोहर श्याम जोशी की सिल्वर वेडिंग कहानी का मुख्य पात्र है वंशीधर, भूषण, दत्ताजी राव, यशोधर बाबू। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यशोधर बाबू। अगला क्वेश्चन है, स्रोत भाषा में व्यक्त विचारों को लक्ष्य भाषा में अभिव्यक्त करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? देखिए स्रोत भाषा में व्यक्त विचारों को जब आप लक्ष्य भाषा में अभिव्यक्त करते हैं तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? संक्षेपण, पल्लवण, प्रेषण, अनुवाद। तो इसे बोला जाता है अनुवाद, ठीक है ना, अनुवाद करना बोला जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये तो थे हिंदी भाषा से जुड़े हुए 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने आपके साथ शेयर किए। इसी तरीके की डेली सीरीज के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।